हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। अगर चाहते हैं सफ़ेद बालों को काला करना तो अपनाएं ये पांच उपाय। आजकल कम उम्र में ही बालों का सफ़ेद होना एक आम समस्या है। इस समस्या का सबसे बड़ा और मुख्य कारण फास्ट लाइफ कल्चर में बालों को ठीक से देखभाल न कर पाना और प्रदूषण है। सफ़ेद बालों को छुपाने के कारण 18 साल की कम उम्र के बच्चे भी अपने बालों में डाई या कलर करवाते हैं। जब बालों में मिलेनिन पिगमेंटेशन की कमी हो जाती है, तब बाल अपना काला रंग खो देते हैं और सफ़ेद हो जाते हैं। अगर ऐसे में आप अपने बालों पर और हार्ड केमिकल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं। हम कुछ घरेलू नुस्खों को भी अपनाकर सफ़ेद बाल होने से रोक सकते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे आसान उपाय बताने जा रहे हैं जिनके इस्तेमाल से आप जल्द ही सफ़ेद बालों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। शिकाकाई का प्रयोग। शिकाकाई और सूखे आंवले को लेकर अच्छी तरह से कूट लें। अब शिकाकाई और सूखे आंवले के टुकड़े को रात भर पानी में भिगोकर रख दें। सुबह इस पानी को कपड़े के माध्यम से मसलकर छान लें और इससे बालों की मालिश करें। मालिश करने के आधा घंटे तक बालों को छोड़ दें और आधे घंटे बाद नहा लें। बालों के सूखने पर नारियल का तेल लगाएं। ऐसा करने से बाल काले, मुलायम, चमकदार और लंबे होते हैं। इस उपाय की खास बात यह है कि शिकाकाई और आंवले के प्रयोग से आपके बाल कभी भी सफ़ेद नहीं होते। वह जिनके बाल सफ़ेद हो तो वे भी काले हो जाते हैं। नीम की पत्तियों का प्रयोग। नीम की पत्तियों के प्रयोग से भी आप जल्द ही सफ़ेद बालों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। कुछ नीम की पत्तियां लें और इन पत्तियों को पानी के साथ पीसकर बालों में लगाएं। वह दो से तीन घंटे के बाद बालों को धो लें। ऐसा करने से आपको दो लाभ होंगे। एक तो आपके बालों का झड़ना कम होगा और दूसरा आपके बाल लंबे और काले भी होंगे। मेहंदी और आंवले का प्रयोग। मेहंदी और आंवले के मिश्रण से भी आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। सूखी मेहंदी और सूखे आंवला के चूर्ण की बराबर मात्रा लेकर रात भर पानी में भीगने के लिए छोड़ दें। रात भर भीगने के बाद सुबह ये मेहंदी अपने बालों में लगाएं। ऐसा नियमित रूप से करने पर आपके सफ़ेद बाल काले होने लगेंगे और साथ ही मेहंदी और आंवले के प्रयोग से बाल मुलायम और लंबे भी होते हैं। आंवला पाउडर का प्रयोग। आंवला पाउडर को लोहे के काले रंग के बर्तन में पूरे एक दिन तक रखिए और अगले दिन इसमें थोड़ा पानी मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को एक हफ्ते तक पानी मिलाकर लोहे के बर्तन में रखें। हफ्ते भर में इस पेस्ट का रंग एकदम काला हो जाएगा। जब यह पेस्ट पूरी तरह काला हो जाए तो इसे डाई की तरह अपने बालों में लगाएं। ऐसा दो से तीन बार अलग-अलग दिन पर प्रयोग करें। बालों में कुदरती काला रंग आने लगेगा। कच्चे पपीते का प्रयोग। एक कच्चा पपीता लें और पीस कर पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को सप्ताह में दो से तीन बार अपने बालों पर लगाएं। यह पेस्ट अपने बालों पर 10 से 15 मिनट तक लगे रहने दें।
और फिर बालों को साफ पानी से धो लें। इस उपाय से बाल झड़ने बंद होते हैं और सफ़ेद बाल भी काले होने लगते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।